चार्ज आएगा नेगेटिव जितना नेगेटिव चार्ज अंदर की और जाएगा उतना ही पॉजिटिव चार्ज बाहर की और जाएगा यह ध्याना यह चार्ज पूरा सर्फेस पे है अच्छा कितना चार्ज गया यहां पे नेगेटी और यहां पे पॉजिटिव तो कैसे कैल्कुलेट करें तो यहां पे इस तरह से एक और गौश्यन सर्फेस ट्रॉप यहां पे पॉजिटिव है यहां पे चार्ज पॉजिटिव है यहां पे चार्ज नेगेटिव है बताऊ lines of force ऐसी होगी नहीं कोई positive charge से originate करेगी negative पे terminate करेगी और साथ में lines of force कैसी होगी parallel होगी देखो है की नहीं है अब बताऊ ना तो इससे कोई flux link कर रहा है ना इससे कोई flux link कर रहा है ना इससे कोई flux link कर रहा है तो formula क्या था total flux किसके बराबर होता है 1 upon epsilon not times Q in अगर 5 की value क्या हो गई? 0 5 की value अगर 0 है तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि Q in 0 होना चाहिए अब Q in कैसे 0 होगा? Q in 0 तभी हो पाएगा अगर यहाँ पे plus Q by 2 का charge का distribution बन रहा है तो यहाँ पे minus Q by 2 का होना चाहिए तभी तो प्लस Q by 2 और minus Q by 2 का charge add होके यहाँ पे क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा अच्छा अब यहाँ पे अगर minus Q by 2 गया तो यहाँ पे कितना गया? plus Q by 2 और यही charge का मेरा क्या है distribution है तो इस पे Q by 2, इस पे Q by 2, इस पे minus Q by 2 और इस पे कितना आ गया? प्लस Q by 2 अब हमें electric field कहां find out करनी है electric field हमें find out करनी है at point A, B and C अब धान यहाँ पे charge की कितनी layer है तो यहाँ पे charge की layer है यहाँ पे charge की layer है यहाँ पे charge की layer है तो टोटल यहाँ पे charge charge की layer है और charge की layer के current formula था sigma by 2 epsilon naught sigma की value क्या होगी Q by 2 charge है जो कितने एरिये पर जाता है A पर तो value put करोगे तो result होगा Q by 4A epsilon 0 देखो है कि नियम आप पर अचाँ अब जो भी charge की layer है उसके current इतनी electric field बन रही होगे अब आओ A point के ज़िए property क्या ध्यान रखनी है positive charge के कारण lines of force ऐसे draw करोगे negative current terminate करेगी ये charge positive है तो इसके current left ये charge positive इसके current भी left ये charge negative है तो इसके current right ये charge positive है तो इसके current यहाँ पर अब बताओ सभी electric field तो यही है कि नहीं सब layer के कारण हर layer के current electric field इतनी बनेगी तो ये दोनों cancel out हो गए result अब क्या हो जाएगा result हो जाएगा q by 4 a epsilon naught plus q by 4 a epsilon naught तो ये क्या बन गया electric field left की और आएगी और कितनी आएगी q by 2 a epsilon naught देखो ये ये कि नहीं बहुत है तो a point पे अगर electric field की बात कर रहा है तो वो value हो जाएगी q by 2 a epsilon naught अब आव बी point पो जाएगा इस positive charge के कारण right इस negative charge के कारण right इस negative charge के कारण right इस positive charge के कारण left फिर से ये दोनों क्या होगा है cancel out होगा है तो दोनों electric field को add करोगे तो result वही आएगा q by 2 a epsilon naught लेकिन direction क्या होगा right की और होगा अब यहाँ पे आओ इस positive के कारण right negative के कारण left इस positive के कारण right इस positive के कारण भी right ये दोनों cancel out होगा है फिर से add करोगे result अगेन कितना निकल के आएगा q by 2 a epsilon naught तो इस तरह से हम electric field क्या करते हैं किसी भी point पे find out करते हैं clear होगा इतना फिर आजाओ वहाँ पर अगेन फिर से 2 sheet लो अगेन अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं 2 sheet ले रहे हैं conducting लेकिन द्याना इस से पहले जो हमने case discuss किया था वहाँ पे 1 sheet conducting 1 sheet 1 conducting sheet थी charged और दुसरी क्या थी conducting sheet थी लेकिन वो neutral थे अब यहाँ पे दोनों conducting sheet का हमने charge दिया है एक को हमने charge दिया है plus qu, दुसरे को हमने charge दिया है minus q फिर से हमें पता लगाना है कि यहां पे charge का distribution कैसे होगा तो अब यह चीज़ ध्यान रखना है इस plate को अगर हमने Q charge दिया है तो अब यह Q by 2 Q by 2 distribute नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता कि बगल में यहां पे कोई दुसरी charge body है तो अब कैसे calculate करो यहां पे अगर Q charge मान लिया तो यहां पे Q minus Q आएगा एक नहीं तो यहां पे अगर Q positive charge है तो यहां पे charge आएगा capital Q minus क्या हो गया small Q अच्छा गॉस्थियम यूस करे रहा इन दोनों sheet के बीच में आता हो lines of force ऐसे चलेगी नहीं चलेगी यहां पे charge positive है तो यहां पे charge क्या हना चाहिए negative होना चाहिए यहां पे flux 0, यहां पे flux 0, यहां पे flux 0 और total flux अगर 0 है तो net charge भी 0 न चाहिए अब net charge 0 कैसे होगा यहां पे अगर plus Q charge है तो यहां पे अब charge क्या होगा minus Q होगा यहां पे क्यों अब ध्यान है यहां पे charge minus Q है अब यहां पे charge को लिखने का तरीका क्या है देखो लिखेंगे हम ऐसे वहाँ पे सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब लिखने का तरीका होगा वहाँ पे क्या होगा Q बन रहा है क्योंकि minus Q वहाँ पर net charge है दोनों के charge को add करेंगे तो ये charge बनना चाहिए लेकिन लिखने का तरीका क्या हम ऐसा नहीं लिखेंगे minus Q plus Q मतले हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम इसको लिखेंगे minus of Q minus Q क्योंकि small Q part बाहर जा चुका है तो केवल capital Q minus small Q इतना negative charge यहाँ पर रह गया होगा अच्छा अब Q की value कैसे मिलेगी तो यहाँ कहीं एक point लो अब इस point पे property क्या है ये point inside conductor है net electric field 0 नी चाहिए charge की layer के कारण electric field का formula था sigma y 2 epsilon 0 देखो ये था कि नहीं था होगा अब ये charge है ना ये charge positive है तो इसके कारण electric field right की ओर होगी value क्या होगी Q minus Q by 2A epsilon 0 देखो है के नहीं है ये charge positive है positive charge के कारण line इस तरह से जाती है negative के कारण terminate करती है तो इस positive कारण यहां पे left की ओर होगी कितनी होगी value Q by 2A epsilon 0 ये charge negative है तो negative charge के कारण ये कहां होगी right की ओर होगी negative charge के कारण ये right की ओर होगी और ध्याना क्याल magnitude लेना है sign नहीं लेना है तो magnitude कितना होगया Q by 2A epsilon 0 ये भी charge negative है तो इसके कारण यहां lines of force right की ओर होगी magnitude कितना होगा Q minus Q by 2A epsilon 0 देखो ये magnitude है कि नहीं है negative sign हमें consider नहीं करना है अच्छा इस point पे net electric field 0 है तो इन दोनों को add करने पे result 0 मिलना चाहिए तो इसके साथ ये term वहां पे क्या होगई cancel out होगई add करने जा रहे हैं बचेगा किवल क्या Q minus Q by 2A epsilon 0 plus Q minus Q by 2A epsilon 0 equals to 0 net electric field आँ में क्या चाहिए 0 चाहिए अब net electric field 0 करोगे तो ये value आएगी capital Q minus Q equals to 0 तो small Q किसके बराबर capital Q के बराबर देवर चेक करो ये है कि नहीं है वहां पे यहां पे solve करोगे 2 वाली term हट जाएगी Q minus Q A epsilon 0 तो capital Q minus small Q 0 तो small Q capital Q के बराबर है तो अब तुम क्या बोलोगे अब तुम बोलोगे यहां पे यहां पे minus Q बाहर वाले पे चेक करो सब term 0 हो जाएगी नहीं 0 हो जाएगी यहां पे था capital Q minus small Q 0 वहां पे क्या था minus of capital Q minus small Q तो वह भी क्या हो गया 0 इसका मतलब है कि अगर हमारे पास दो conducting sheet है और उनको अगर हम charge equal और opposite देते हैं तो यह charge इसके inner पे आएगा इसके inner पे आएगा लेकिन outer surface पे charge वहां पे क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा और आगे जाओगे इस तरह का जो arrangement रहता है उसको वहां पे आगे हम नाम देंगे parallel plate capacitor जो आगे हम लोग capacitor पढ़ेंगे तो यह क्यों ध्यान रखना है capacitor पलते वक्त कि अगर हमने plate को plus Q और minus Q charge दिया तो वो दोनो charge कहा जाएगे इसके inner surface पे जाएगा अच्छा अगर हम electric field की बात करें तो electric field जरूर हो सकती है यहाँ पे एक point लो यह charge की layer है इसके current electric field कहा होगी हम बात कर रहे हैं हो भी सकती है नहीं भी हो सकती हम चेक करने ही कोश्च कर रहे हैं इस plus Q के current left की और इस minus Q के current right की और तो तो यह cancel out होगे यह नहीं होगे यहाँ पे अगर कोई point लेंगे तो negative के current left positive के current right यह भी तुमारी वहाँ पे क्या होगे cancel out होगे लेकिन अगर मैं कोई point mid में लो तो इस plus Q charge के कारण lines of force right की और negative charge के कारण lines of force right की और कितनी electric field होगी इस point पे इस point को भी बोल दो मान दो तो हम क्या बोलेंगे electric field at